Hello guys, welcome to Vajacosmetics YouTube channel. दोस्तों, आपने अभी तक हमारा चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर दीजिए ताकि मेरे सारे वीडियो आप तक पहुंच सके और कॉस्मेटिक प्रोडक्ट की सारी जानकारी मैं आप तक पहुंचा सकूं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं BIO-REACH कंपनी के oxy diamond shiner bleach के बारे में। तो आज इस वीडियो को आप पूरे एंड तक देखिए ताकि इस प्रोडक्ट के बारे में आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं इसके पैकेजिंग के बारे में। तो बहुत ही बढ़िया सा छोटा सा पैकेजिंग बनाया गया है। दोस्तों, ये साइज़ सबसे छोटी है और इसमें टोटल तीन साइज आती है। आ, आ, ये 38 ग्राम की है, इनसे बड़ी वाली 150 ग्राम की शायद आती है, इनसे बड़ी एक 400 ग्राम की एक साइज़ आती है। और ये सबसे छोटी है और सबसे ज़्यादा यही चलती है। इसमें है BIO-REACH कम BIO-REACH प्रीमियम लिखा हुआ है, यहाँ पे बैजिंग दी गई है, यहाँ पे लिखा है स्किन टैग, और यहाँ पे है oxy diamond shiner bleach, और यहाँ पे है light and dark spot, improve skin tone and deep moisturise. दोस्तों, आपकी जो डार्क स्पॉट है उसको रिमूव करता है, आपकी स्किन को इम्प्रूव करता है और आपकी स्किन को एकदम मॉइस्चराइज कर देगा। तो ड्राइनेस है या फिर डार्क स्पॉट है तो ये सब इसको ये shiner निकाल देगा। यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट वाइटनिंग ब्लीच। दोस्तों, ये इंस्टेंट वाइटनिंग कर देगा। facial या फिर आप रेगुलर जो भी ब्लीच करते हैं उनसे भी ये बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट देता है। ये बहुत चलता है अभी तो ये मेरी शॉप में। और इसकी एमआरपी की बात करें तो सेवेंटी रुपीज़ की एमआरपी है और ये थर्टी एट ग्राम की ये बॉटल आती है। और अंदर दोस्तों आपको खोल के दिखा देता हूँ। तो इनमें ये खोलते ही आपको इसमें दो बोतल मिल जाती है। ये है इसका आ, आ, एक मिनट, ये है इसका oxy diamond लोशन है, shiner bleach लोशन यहाँ पे लिखा हुआ है। और यहाँ पे है light and dark spot, improve skin tone, deep moisturise. और यहाँ पे है मैन्युफैक्चर किसने किया है वो सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। और दोस्तों अंदर की बात करो तो एक आपको स्पून मिल जाता है और ये आपको अलग अलग कैसे यूज़ करना है सब कुछ यहाँ पे बता देता हूँ मैं। इसमें एक्टिवेटर मिल जाता है आपको, ये वन टाइम यूज़ करने के लिए है। इसमें दो एक्टिवेटर मिल जाता है, मतलब कि इसमें ये shiner में आपको दो बार यूज़ कर सकते हो आप। ये एक्टिवेटर है और इसका लोशन है। तो इसमें कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे ये पूरे का पूरा ये लोशन से भर देना है ये वाला, और <clears throat> दूसरी तरफ ये एक्टिवेटर डाल देना है और दोनों को मिक्स करके आपको लगा देना है। और कोई नई चीज़ नहीं है, सिंपल ही स्टेप है। इस लोशन को इस माप के हिसाब से यहाँ पे डाल देना है और इसको एक्टिवेटर को यहाँ पे इस माप के हिसाब से यहाँ पे डाल देना है और दोनों को मिक्स करके आपके पूरे फेस पर आपके पूरे फेस पर लगा देना है। कोई नई चीज़ नहीं है और 15 से 20 मिनट तक इसको रहने देना है, फिर नॉर्मल पानी से इसको वॉश कर देना है। यहाँ पे कैसे यूज़ करना है वो सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है, इसमें क्या क्या मिलाया गया है वो सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हो आराम से। और ये सभी स्किनों में चलता है, dry skin, oily skin, normal skin, सभी स्किनों में चलता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन सेंसिटिव स्किन में ये थोड़ा प्रॉब्लम दिखा सकता है, क्योंकि सेंसिटिव स्किन में थोड़ा जलन होता है इसमें, इसीलिए मैं सेंसिटिव स्किन वालों को मैं अवॉइड करना बोलूँगा, ये यूज़ मत करना। और रही बात प्राइस की, तो ये सत्तर रुपये की एमआरपी आती है। अगर आप इसको परचेस करना चाहते हो तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, वहाँ से आप आसानी से परचेस कर सकते हो। थोड़ा बहुत आपको वहाँ से डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर मेडिकल स्टोर में या फिर कॉस्मेटिक स्टोर में ये प्रोडक्ट आपको आराम से मिल जाएगी। आ, शायद इस कंपनी का नाम आपने सुना ही होगा। shiner की रेंज में बहुत ही बढ़िया सा ये shiner मिलता है, रिजल्ट भी बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके साथ में मेरे पास अभी वही कंपनी के skin whitening skin whitening bleach भी है, shiner ब्लीच भी है, और एक दूसरा है विटामिन सी वाला भी है। और दोस्तों तीनों का काम अलग-अलग है, मैं इन दोनों की अलग से एक वीडियो में आपको बना दूंगा। बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट है।
तो गाइज आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा या फिर यूज़फुल लगा तो मुझे आ, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं ऐसी वीडियो आपके लेकर लिए लेकर आता रहता हूँ, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए। और ऐसी नई वीडियो आती रहेगी मेरे चैनल पे, तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए दोस्तों, अब अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद, थैंक यू फॉर वॉचिंग।